सो, नमस्कार दोस्तों, मैं हूं और आप देख रहे हैं data dock Realme 5। जी हाँ, काफ़ी दिन हो गया ये लॉन्च हुआ है और ये मेरे पास है वो भी काफ़ी दिन हो गया है। एक्चुअली मैं थोड़ा दिन इस्तेमाल कर रहा था इसको और मैं देखना चाहता था एग्जैक्टली ये जो चार Camera का हाइप क्रिएट किया है रियलमी ने वो कितना हद तक यूजफुल है डेली लाइफ में। तो मैंने इसको इस्तेमाल किया और आज मैं लेके आया हूँ आप लोगों के लिए Realme 5 का full in depth camera review. तो अगर आपको जानना है ये चार Camera Ka Sach क्या है तो देखते रहिए वीडियो। उसके साथ साथ अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर सकते हैं, एकदम फ्री है। उसके साथ साथ घंटी भी दबा दो जो भी एकदम फ्री है। So that being said, let's get started. तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ एग्जैक्टली ये जो चार Camera है उसमें क्या क्या स्पेसिफिकेशन आपको मिलता है। यहाँ पर आपको मिलता है एक 12 मेगापिक्सल का Camera, which is a Sony I M X three eighty six sensor with aperture है 1.8। उसके बाद आपको मिलता है एक 8 मेगापिक्सल का वाइड एंगल लेंस, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर का लेंस और 2 मेगापिक्सल का एक मैक्रो लेंस जो आपको हेल्प करेगा 4 सेंटीमीटर के दूरी से एक कोई भी ऑब्जेक्ट के ऊपर आप रख के फोटो खींच सकते हैं। तो एक्चुअली क्या है, अगर आप पुराने रियलमी डिवाइस देखें उसका जो यूजर इंटरफेस है वो लगभग सेम ही आता है, लेकिन इसमें आपको अगर सभी मोड इस्तेमाल करना है तो उसके लिए आपको थोड़ा बहुत यूजर इंटरफेस डिफरेंट दिया गया है। तो मैं सबसे पहले आपको यूजर इंटरफेस दिखाता हूँ, उसके बाद आपको पता चल जाएगा ये जो अलग अलग मोड है, वाइड एंगल हो गया, मैक्रो हो गया, सुपर जूम हो गया, वो आप कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो काइंडली वॉच it.
सो, ये रहा आपका नॉर्मल Camera. नॉर्मल Camera कुछ इस प्रकार का है। यहाँ पर आपको वन एक्स का जूम मिल जाता है, उसके बाद आपको मिल जाता है फाइव एक्स का भी जूम, मतलब आप कोई भी ऑब्जेक्ट के काफ़ी नज़दीक जा सकते हैं। फॉर एन एग्जांपल यहाँ पर ये वाला पाइप है, मैं यहाँ पर टू एक्स जूम जाता हूँ, उसके बाद मैं चला जाता हूँ एकदम फाइव एक्स जूम। उसके बाद भी मैं अगर फ़ोटो खींचता हूँ वो फ़ोटो भी काफ़ी यहाँ पर अच्छा निकल के आता है, जैसे आप देख पा रहे हो अच्छा डिटेल के साथ। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। आ, वो है आपका नॉर्मल शॉट और ये है आपका वाइड एंगल शॉट। तो जैसे आप देख पा रहे हो वाइड एंगल शॉट कितना वाइड है, ये आपका वाइड एंगल शॉट में भी आप जूम कर सकते हैं। So this is the normal one and this is the wide angle one. अभी और एक जो इम्पोर्टेंट चीज़ है इसमें वो है आपका मैक्रो लेंस। यहाँ पर नीचे आपको मिल जाएगा मैक्रो लेंस और यहाँ पर ऊपर जैसे देख पा रहे हो best quality at four centimetres, मतलब आपको बहुत ही नज़दीक जाना पड़ेगा कोई भी ऑब्जेक्ट का फ़ोटो उठाने के लिए। तो मैं बहुत नज़दीक हूँ एकदम, उसके बाद मैं फ़ोटो उठाता हूँ। फ़ोटो उठाने के बाद जैसे आप देख पा रहे हो, हालांकि डिटेल्स उतना सही नहीं आया है, मुझे एक बार कंप्यूटर में लेके देखना पड़ेगा, लेकिन देखने में नॉर्मल अच्छा लग रहा है। हालांकि यहाँ पर एच डी डिस्प्ले है तो उतना क्वालिटी फ़र्क नहीं पड़ रहा है। सो अल्ट्रा मैक्रो एंगल अगर आपको उठाना है, आपको कोई भी ऑब्जेक्ट के बहुत ही नज़दीक जाना पड़ेगा, फिर ही आप वो फ़ोटो उठा पाएंगे। तो ये दो काफ़ी इंपॉर्टेंट फीचर है इस डिवाइस में।
सो, आपने देख लिया इस प्रकार से आप इस्तेमाल कर पाएंगे। तो अगर आपके पास Realme 5 है तो आपको अभी कोई भी डाउट नहीं होगा, मतलब Realme 5 होगा, Realme 5 Pro या फिर जो XT, इसमें सभी में ये सेम ही ऑप्शन आपको मिलेगा कैसे आप सभी मोड को इस्तेमाल कर सकते हैं।
सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ नॉर्मल शॉट जो 12 मेगापिक्सल का जो शॉट है कुछ इस प्रकार का है। मुझे पर्सनली काफ़ी अच्छा लगा क्योंकि यहाँ पर आपको नॉर्मल शॉट भी अच्छा आता है, क्रोमा बूस्ट का शॉट भी अच्छा आता है। डे लाइट में इसका फोटो काफ़ी ज़बरदस्त है, मुझे कोई भी कंप्लेन नहीं है इसके शॉट से। उसके बाद अगर देखा जाए इसका वाइड एंगल शॉट, जी हाँ, you can capture 119 degree wide angle shot which looks good on screen, but frankly speaking guys इसमें जो डिटेल्स है डिटेल्स उतना बढ़िया नहीं है। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा प्राइमरी 12 मेगापिक्सल से फोटो उठा जिसमें आपको अच्छा फोटो मिलेगा। हाँ, ऑकेशनली अगर आप वाइड एंगल इस्तेमाल करना चाहते हो तब आप कर सकते हो, but this is not strongly recommended कि आप हमेशा वाइड एंगल इस्तेमाल करो। कभी कभार वाइड एंगल अगर आप इस्तेमाल करते हो तब सही है। अभी ये नेक्स्ट पॉइंट में जाते हैं, वो है आपका क्या, वो है आपका मैक्रो। मैक्रो से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, यहाँ पर जैसे मैंने आपको बताया आप फाइव एक्स इंस्टेंट जूम कर सकते हैं। उसके बाद अगर मैक्रो शॉट 4 सेंटीमीटर की दूरी से भी मैक्रो शॉट ले सकते हैं। अभी मैक्रो शॉट और 5, अ, जो एक जूम शॉट है वो थोड़ा बहुत आसपास ही है, लेकिन मुझे अगर देखा जाए फाइव एक्स जूम का जो शॉट है वो मुझे थोड़ा सा बेटर लगा compare to macro shot. Frankly speaking मुझे मैक्रो शॉट्स उतना अच्छा नहीं लगा। कुछ कुछ मैक्रो शॉट सही आता है, कुछ कुछ मैक्रो शॉट सही नहीं आता है। अभी जैसे कुछ सैंपल्स देख पा रहे हैं जो मिक्स एंड मैच सैंपल्स हैं, मुझे लगता है अगर आप क्लोजर शॉट लेना चाहते हैं मैक्रो शॉट से भी बेटर आपका फोटो आएगा ऑन फाइव एक्स जूम। उसमें फोकसिंग भी मैंने देखा काफ़ी अच्छा है, मैक्रो शॉट में मैंने देखा फोकसिंग भी उतना अच्छा नहीं है, तो मैं आप लोगों को स्ट्रांगली रिकमेंड नहीं करूंगा। हाँ, जहां तक फाइव एक्स जूम का सवाल है, फाइव एक्स जूम करने के बाद आप जो फोटो उठाते हो उसमें डिटेल्स उतना ज़्यादा नहीं रहता है। हाँ, सोशल नेटवर्क के लिए काफ़ी बढ़िया ये सब फोटोज़, कुछ कुछ फोटो मैंने, मैंने, अ, अपने एफ बी और मैंने Instagram में भी पोस्ट किया था, तो फ़ोन में देखने में काफ़ी अच्छा लगता है, सोशल नेटवर्क के लिए काफ़ी अच्छा है। लेकिन जब आप इसको कंप्यूटर में लेके बड़ा करके देखेंगे तब आपको उतना अच्छा नहीं लगेगा, तो थोड़ा बहुत मिक्स एंड मैच है। जहां तक आपका पोर्ट्रेट शॉट का सवाल है, फ्रैंकली स्पीकिंग मैं दो तीन ही I think portrait shot उठाया था, लेकिन इतना बकवास है मैंने डिलीट कर दिया। एक्चुअली खुद का फोटो उठाया था, अच्छा नहीं लगा, तो मैं आपको स्ट्रांगली रिकमेंड नहीं करता। पोर्ट्रेट शॉट में एज डिटेक्शन उतना अच्छा नहीं है, उससे मैं आपको सजेस्ट करूंगा नॉर्मल मोड पे फोटो उठाओ, अगर आप चाहते हो तो उसके बाद उसको एडिट करो, वो फोटो अच्छा आता है। अभी और एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपका लो लाइट फोटोग्राफी, जहां तक लो लाइट फोटोग्राफी सवाल है, यहाँ पर आपको क्रोमा जो दिया, सॉरी यहाँ पर आपको नाइटस्केप मोड दिया गया। जी हाँ, nightscape mode works pretty fine. मुझे रियलमी का ये वाला मोड काफ़ी अच्छा है, जहाँ पर आपको बहुत ही अच्छा क्लैरिटी के साथ फोटो मिलता है। नॉर्मल अगर आप फोटो उठाते हैं बारह मेगापिक्सल से, मुझे नहीं लगता उतना अच्छा फोटो आएगा। इवन एच डी आर ऑन करके भी उतना अच्छा फोटो नहीं आता। लो लाइट फोटोग्राफी से उतना अच्छा नहीं है, लेकिन नाइटस्केप मोड अगर इस्तेमाल करते हैं तब आपको थोड़ा बहुत अच्छा फोटो मिल जाएगा। नेक्स्ट और एक काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, वो है आपका सेल्फी। जी हाँ, सेल्फी Camera के बारे में ना बात करें ऐसा तो हो ही नहीं सकता। इस डिवाइस में आपको टोटल अगर दिया गया है एक ही Camera जो है आपका 13 मेगापिक्सल का सेल्फी Camera, और सेल्फी Camera परफॉर्मेंस मुझे लगता है काफ़ी ठीक ठाक है, मैं नहीं बोलूँगा बहुत इंप्रेसिव है, ठीक ठाक आपका परफॉर्मेंस मिल जाता है। सोशल नेटवर्क के लिए ये सब फोटोज ठीक ठाक है। जहाँ तक पोर्ट्रेट शॉट का सवाल है वो भी आपका ठीक ठाक आता है। फ्रैंकली स्पीकिंग इसका जो सेल्फी Camera मैं उतना ज़्यादा खुश नहीं हूँ। हाँ, वही फिर से दिमाग में आ जाता है दस हज़ार रुपये का बजट है, इससे बेटर आपको मिलेगा कि नहीं, तो उसके हिसाब से मैं बोलूँगा एवरेज, या फिर आप बोल सकते हो एवरेज से थोड़ा सा ज़्यादा है, बिट ऑफ अबव एवरेज, इतना मैं आपको बता सकता हूँ। लेकिन सेल्फी Camera की एक खासियत है, वो थोड़ी देर बाद में बात करते हैं। चलिए बात करते हैं वीडियोग्राफी के बारे में। यहाँ पर आप फुल एचडी वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं जहाँ पर आपको स्टेबलाइजेशन मिलता है, और 4K भी वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं जहाँ पर आपको स्टेबलाइजेशन नहीं मिलता है। तो सबसे पहले चलिए मैं आपको दोनों वीडियो सैंपल्स दिखाता हूँ, उसके बाद बताता हूँ मेरा कैसा एक्सपीरियंस रहा।
तो ये आपका रियर Camera सैंपल, यहाँ से मैं फुल एच डी में अभी रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ थर्टी एफ पी एस। सो अगर आप चाहे तो यहाँ पर आपको ई I S मिल जाता है, which is electronic image stabilization. One X का आपका इंस्टेंट जूम का भी ऑप्शन मिल जाता है, फाइव एक्स का मिल जाता है। सो अलग अलग जूमिंग ऑप्शन मिल जाता है। आज का वेदर काफ़ी बढ़िया है, लेकिन काफ़ी गर्मी है और धूप भी है काफ़ी। तो अगर आप जनरली डे लाइट में वीडियो लेंगे चलते चलते तो कुछ इस प्रकार का आएगा। मैं आपको और एक बार जूमिंग दिखाता हूँ। सो ये आपका टू एक्स हो गया, ये वाला आपका हो गया फाइव एक्स। उसके बाद भी अगर चाहो तो टेन एक्स तक जूम कर सकते हो, लेकिन उसके बाद वो पिक्चर क्लैरिटी कुछ रहता नहीं है। ये आपका फोर के सैम्पल, फोर के सैम्पल में भी आपको जूमिंग मिल जाता है फाइव एक्स तक, जैसे फुल एच डी में मिलता है। फोर के भी लाइव व्यू में सही लग रहा है अभी, कोई दिक्कत तो है नहीं। कंप्यूटर में डाल के देखना पड़ेगा एग्जैक्टली कैसा आया है। सो फोर के भी आप रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। अंडर टेन थाउजेंड में फोर के ख़राब नहीं है, बट हल्का सा फ्लिकरिंग लग रहा है लाइव व्यू में। अभी देखना पड़ेगा ये कैसा निकल के आता है।
सो, जैसे आपने देखा ऐसा कुछ आपका सैम्पल्स था। फुल एच डी सैम्पल्स फिर भी मुझे लगता है सही है, स्टेबलाइजेशन मुझे लगता है ठीक ठाक है, लेकिन अगर फोर के सैम्पल्स देखा जाए वो भी आपका एवरेज है, या फिर आप बोल सकते हो quite a bit below average, ठीक ठाक है। मतलब इस प्राइस रेंज में शायद हम लोग ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, लेकिन मैं बोलूँगा ठीक है, अंडर टेन थाउजेंड रुपीज़ में आपको फोर के ऑप्शन मिलता है बस। फ्रैंकली स्पीकिंग गाइस, मेरे पास अभी लगभग दो तीन मैं जितने भी फ़ोन इस्तेमाल करता हूँ सभी में फोर के होता है, लेकिन हार्डली मैं फोर के रिकॉर्डिंग करता हूँ। तो पता नहीं आप अगर करते होंगे तो अगर आप स्ट्रांगली फोर के बहुत अच्छा क्वालिटी का चाहते हो तो ये डिवाइस तो आपके लिए नहीं है, तो उसके लिए आपको और भी मतलब पॉकेट से और भी ज़्यादा पैसा <laughs> खर्चना पड़ेगा। लेकिन अगर वीडियोग्राफी देखा जाए, मुझे जो सबसे अच्छा चीज़ लगा वो है आपका इसका सेल्फी Camera का वीडियोग्राफी। सेल्फी Camera से आप फुल एच डी वीडियो ले सकते हो, जहाँ पर आपको मिल जाता है स्टेबलाइजेशन, काफ़ी ठीक ठाक स्टेबलाइजेशन मिल जाता है। तो अगर आप चलते चलते वीडियो लेते हैं या फिर व्लॉगिंग स्टाइल में वीडियो लेते हैं, मुझे लगता है ये वाला फ़ोन आपके लिए काफ़ी बढ़िया होने वाला है। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ एक वीडियो सैम्पल जो मैंने सेल्फी Camera से लिया है।
सो यहाँ से भी आप फुल एच डी में वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं सेल्फी Camera से। और अभी तो काफ़ी धूप है। सेल्फी Camera मैंने पहले भी टेस्ट किया था, मुझे ख़राब नहीं लगा, अच्छा लगा, लेकिन स्टेबलाइजेशन मुझे एक बार चेक करना पड़ेगा। अगर चलते चलते लेता हूँ, ये मुझे एक बार कंप्यूटर में डाल के चेक करना पड़ेगा कि इसमें कोई भी स्टेबलाइजेशन है कि नहीं। For the timing live view काफ़ी स्टेबल लग रहा है, बट uh, अभी देखना पड़ेगा कि एग्जैक्टली कितना स्टेबल आता है। तो मैं देख के आपको बताता हूँ कितना स्टेबल आया है सेल्फी Camera का वीडियो।
तो गाइस, तो ये था आपका टोटल कंक्लूजन। अगर फ्रैंकली स्पीकिंग मुझे बोला जाए दस हज़ार रुपये के बजट में no doubt rear camera performance काफ़ी अच्छा है, क्रोमा बूस्ट अच्छा है, वाइड एंगल एक एड ऑन ऑप्शन है, फाइव एक्स जूम काफ़ी अच्छा है, macro lens not that good, portrait shot not that good, selfie camera ठीक ठाक है, सेल्फी Camera का वीडियो बहुत बढ़िया है, स्टेबलाइजेशन मिलता है, अच्छे अच्छे फोन पे सेल्फी Camera में स्टेबलाइजेशन नहीं मिलता। Rear camera full H D video usable, four K video okay okay. तो ये था एकदम कंप्लीट मेरा personal opinion on this device. Actually मैं Realme 5 से फ्रैंकली स्पीकिंग मैं थोड़ा ज़्यादा एक्सपेक्ट करता था, मतलब कर रहा था एक्चुअली लॉन्च से पहले, लेकिन मतलब ठीक ठाक है। एक्सपेक्ट में मैं नहीं बोलूँगा हंड्रेड परसेंट खड़ा उतरा है, मतलब ठीक ठाक है। तो अगर आप मुझे बोलते हैं out of ten Realme 5 को मैं कितना मार्क्स दे सकता हूँ, I will give six to six point five out of ten in terms of camera performance is concern. मुझे लगता है कैमरा परफॉर्मेंस और भी बेटर हो सकता था अगर रियलमी थोड़ा बहुत और ज़्यादा पॉलिश करता। देखते हो रियलमी होपफुली इसके बाद भी थोड़ा बहुत अपडेट देके ये वाला कैमरा को और भी अच्छा कर सकता है। फॉर द टाइमिंग जो है वैसा ही है। आप बताओ आपका ये वीडियो आपको कैसा लगा, मतलब आज का मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो। उसके साथ साथ you can follow in Twitter, Facebook and surely on Instagram, which is Instagram slash data fifteen. मेरे कम्युनिटी टैब में realme 5 का एक एफ ए क्यू पोस्ट मैंने किया, थोड़ा सा लेट हो गया, उसका वीडियो मैं कोशिश करता हूँ कल तक बनाने का। तब आप लोगों का अगर कोई भी सवाल है आप लिख सकते हो, मैं कोशिश करूँगा सभी सवालों के जवाब देना अबाउट realme 5। तो इस वीडियो में अभी तक इतना है। This is your host signing off from Data. Hope to see you in my next video. Bye bye.